दोस्तों इमेजिन कीजिए कि आपके पास पानी की बोतल रखी हुई है या फिर आप मोबाइल फोन में जो रिचार्ज करते हैं, रातों रात उसकी जो कीमत है उसमें बीस रुपए की बढ़ोतरी हो जाती है। तो इसका क्या मतलब है कि महँगाई बीस रुपए बढ़ गई है? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चलिए आज की इस वीडियो में समझते हैं कि आठ साल में महँगाई अपनी पीक पर क्यों है।
महँगाई का प्रहार एक बार फिर लोगों की जेब पर बड़ा अटैक करने वाला है। रुपए में आई बड़ी गिरावट के बाद देश में आयात होने वाला तमाम सामान महँगा हो जाएगा।
India, where CPI or consumer price inflation, it has risen to 6.9% in the month of March. Food prices in India that contributes for nearly half inflation basket.
यार अगर उन्नीस में मैं आपको एक हंड्रेड रुपीज का नोट देता और आपको बोलता कि आप अपने पास रखो इसे, और आज पिचहत्तर साल बाद उस नोट की जो कीमत है वो कितनी होती यार? एक रुपए तीस पैसे के बराबर। दोस्तों यार इसी को कहते हैं महँगाई का कमाल। अब जनरली क्या होता है, महँगाई दो रीजंस की वजह से बढ़ती है। ये जो दो वजह है ये समझने से पहले जान लेते हैं inflation क्या होता है। अभी मैंने एक एग्जाम्पल के साथ आपको समझाया, आज से बराबरी की जाए पिचहत्तर साल पहले की, तो ये जो डाउनफॉल यानी गिरावट देखने को जो मिली है इसको inflation बोलते हैं। चलिए अब आते हैं उन दो रीजंस पे जिनकी वजह से महँगाई बढ़ती है, जिसमें जो पहला रीजन है डिमांड पुल inflation, यानी यार लोगों के पास ना ज्यादा पैसा आ जाना। अब मैं एग्जाम्पल के साथ आपको समझाता हूं। एक कार कंपनी है जिसके पास कुछ लिमिटेड कार्स हैं, यानी दस लिमिटेड कार्स हैं। अब यार लोगों के पास ज्यादा पैसा आएगा तो क्या होगा, तो यार लोग चाहेंगे कि वो लिमिटेड कार्स उन्हें मिले, मतलब डिमांड बढ़ेगी उस कंपनी के लिए, उस कार के लिए। और जब डिमांड बढ़ेगी तो कंपनी क्या करेगी, सिर्फ उसी को वो कार देगी जो ज्यादा पैसे देगा। समझे आप? और यही हमारा दूसरा पॉइंट आता है, कॉस्ट पुश inflation, यानी कि रॉ मटेरियल की प्राइस बढ़ा देने पे उसके जो प्रोडक्ट की एक्चुअल प्राइस है उसमें भी इजाफा हो जाएगा। यार एक एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कि मानसून में जो वीट यानी गेहूँ की खेती होती है उस पे असर जरूर पड़ता है खराब मौसम के कारण। डिमांड उस समय सेम रहती है मार्केट की, लेकिन सप्लाई कम हो जाता है, जिसकी वजह से प्राइजेस बढ़ जाते हैं ओरिजिनल प्रोडक्ट के। अब एक और एग्जाम्पल के साथ समझते हैं, जैसे कि मैं एक रेस्टोरेंट चलाता हूं, मैं अभी जो रॉ मटेरियल ले रहा हूं यानी जो आलू ले रहा हूं, टमाटर ले रहा हूं, vegetables ले रहा हूं, उसका प्राइस बढ़ेगा तो मैं जो कस्टमर्स को सर्व करूँगा ऑफकोर्स उसका भी प्राइस बढ़ाऊँगा, मैं क्यों नुकसान झेलूं, मतलब समझ रहे होंगे आप। दोस्तों India में महँगाई को नापने के लिए दो इंडेक्स का यूज किया जाता है, जिसमें डब्ल्यूपीआई यानी होल प्राइस इंडेक्स और सीपीआई यानी consumer price index. यार consumer price index के बारे में तो आपको इंफॉर्मेशन होगी ही, मेन चैनल टेक्निकल अवी पे जो इंपैक्ट गिरता है, मतलब सीपीआई का न्यूज इंपैक्ट जो गिरता है करेंसी पेयर्स पे, उस पर मैं वीडियोस लेके भी आ चुका हूं पहले भी, और आपने नहीं देखा है तो आप जाके चेक कर सकते हैं चैनल पे। यार आपने सुना ही होगा थोक के भाव में सामान मिलना, मतलब किसी भी प्रोडक्ट को अगर हम बहुत ज्यादा क्वांटिटी में खरीदते हैं तो ऑफकोर्स उसका जो भाव है, प्राइस है, वो कम हो जाता है और उसको होल प्राइस बोलते हैं। और वहीं पे जो प्रोडक्ट अलग-अलग क्वांटिटी में, स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी में बेचा जाता है डायरेक्ट टू कंज्यूमर, उसको कंज्यूमर प्राइस बोलते हैं। सीपीआई के लिए कंट्रीज के सेंट्रल बैंक या गवर्नमेंट के द्वारा एक ऑप्टिमम लेवल सेट किया हुआ है, जिसमें जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनके लिए ये टू परसेंट है, यानी कि अगर इससे ऊपर जाता है तो उन्हें कम करना होता है और नीचे जाता है तो ज्यादा। India के लिए ये चार परसेंट है, लेकिन RBI को अपनी पॉलिसीज को मैनेज करके इसे दो से छह परसेंट के बीच में रखना होता है। और डब्ल्यूपीआई के लिए सरकार ने अभी तक कोई रेंज डिसाइड नहीं की हुई है। डब्ल्यूपीआई मेजर करता है गुड्स, जिसमें टोटल गुड्स 697 और सीपीआई मेजर करता है गुड्स एंड सर्विसेज, जिसमें रूरल बकेट जो है 448 एंड अर्बन बकेट में 460 प्रोडक्ट लिस्टेड है। अगर हम सीपीआई की बात करते हैं तो इसका जो बेस ईयर है वो 2012 है, यानी उस टाइम पे जो प्राइस सेट किए हुए हैं उनके नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स पर, वो अगर करंट ईयर में बढ़ते हैं तो समझा जाता है कि महँगाई बढ़ गई है। दोस्तों फैब में आई डब्ल्यूपीआई रिपोर्ट के अनुसार inflation 13% के आसपास था। नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस की रिपोर्ट की माने तो India में सीपीआई अपने डिजायर्ड रेंज 6% से बढ़कर 7.8% तक पहुँच चुका है, जो अपनी डेडलाइन से 1.8% ज्यादा है। 7.8% तक महँगाई पहुँचने के पीछे तीन रीजन है। पहला दोस्तों, किसी भी कंट्री में महँगाई कंट्रोल करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो वहाँ के सेंट्रल बैंक की होती है, जो India के केस में RBI है, जो अपने इंटरेस्ट रेट या रेपो रेट को कम करके या ज्यादा करके जो लोन है उनको बढ़ा या कम कर सकते हैं, जिससे मार्केट में पैसा कम या ज्यादा होता है। रिसेंटली आई मॉनेटरी पॉलिसी के अकॉर्डिंगली RBI ने ये रेट 4% से बढ़ा के चार पॉइंट जीरो प्रतिशत कर दिया है। यार RBI अब ऐसा करती क्यों है? क्योंकि लोगों के पास पैसा आए, वो खर्च करें और इकोनॉमी जो है वो स्मूथली चलती रहे। दूसरा, पीएम स्वनिधि योजना, जहाँ पे सरकार स्ट्रीट वेंडर्स को बिना किसी मॉर्टगेज के लोन देने लग रही है, जिससे मार्केट में पैसा ज्यादा होने लगता है और महँगाई बढ़ने लगती है। अब यार इन सारी टेक्निक के जरिए जो मंदी आई थी मार्केट में, गवर्नमेंट ने उसको दूर किया, लेकिन महँगाई बढ़ा दी। तीसरा, यूक्रेन वर्सेस रशिया की जो वॉर चलने लग रही है, उसमें एक क्रूड ऑयल बैरल का जो प्राइस है 140 डॉलर तक पहुँच चुका है। और यार देश में ऑयल का प्राइस महँगा होने की वजह से ट्रांसपोर्टेशन कॉस्टली होने लग रहा है और यार इसी वजह से गुड्स के जो प्राइस हैं वो बढ़ जाते हैं। दोस्तों महँगाई एक ऐसे वायरस की तरह है जो अंदर ही अंदर हमारे जेब के जो सारे पैसे हैं वो खत्म कर देती है।
कैसे? अब यार मान लीजिए कि आपके पास एक करोड़ रुपए हैं और inflation अभी 7.40 होने लग रहा है तो 15 साल बाद आपका जो एक करोड़ रुपए है वो 45 लाख रुपीस रह जाएगा बस। 20 साल बाद 34 लाख और 30 साल बाद एक करोड़ की जो कीमत है वो सिर्फ 22 लाख रुपए रह जाएगी। सो, महंगाई से बचने के लिए आपको ऐसे तरीके निकालने होंगे जो inflation से अच्छे रिटर्न्स आपको दे। जैसे आप अपने पैसे को प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, एक अच्छी प्रॉपर्टी में आप गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं अपने पैसे को, ताकि जो inflation का असर है वो आपके पैसे पे ना दिखाई दे। दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप लोगों को कमेंट सेक्शन मुझे जरूर बताना है। आपको तो पता ही है अभी petrol क्राइसिस होने लग रहा है राजस्थान में। अगर आप स्पेसिफिक वीडियो चाहते हैं उस टॉपिक पे तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मुलाकात करेंगे और एक्साइटिंग वीडियोस के साथ। Stay tune, keep watching and thank you so much for watching this video till the end.